नमस्कार, मैं रिंकू, एक्स्ट्रीम न्यूज नेटवर्क में आपका स्वागत है पुर्व मुख्य मंत्री कल्यान सिंग का अंतिम संस्कार आज दुपेर बुलन शहर के नरोरा में गंगा नदी के तटपर किया जाएगा उनके अंतिम संसकार में मुख्य मंत्री योगी आदित्तिनात, केंद्र सरकार के कई मंत्री, भाजपा शासित प्रदेशों की सरकारों के मुख्य मंत्री, पार्टी के पद अधिकारी और हजारों समर्थक मौझूद रहेंगे इससे पहले मुख्य मंत्री योगी लखनाओ में बीजेपी कारेले से कल्यान सिंग की पार्थिव देह को लेकर अमोसी एरकोट पहुचे वहाँ पर राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने दिवंगत नेता कल्यान सिंग को श्रदा सुमन अर्पित किया इस अफसर पर कल्यान सिंग के सामसत पुत्र राजवीर सिंग तथा उनकी पत्नी भी थी कल्यान सिह के पार्थिव शरीप को अलिगड के अलिल्याबाई फोल कर स्टेडियम में रखा गया है उनके अंतिम धर्शन के लिए लोगों का जनसेलाब उमड पड़ा पार्थिव शरीर पहुशते ही लोग जब तक सूरच चान रहेंगा कल्यान सिंग का नाम रहेंगा कल्यान सिंग अमर रहें और जैश्री राम के नारे लगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ ने रविवार को पूर्वर अज्यपाल कल्यान सिंग के पार्थिव देह का अंतिम दर्शन करने के बाद उनको श्रधान जली दी कल्यान सीह को श्रदान जली देने के बाद प्रधान मत्री नरिंद्रम मोदी ने कहा कि कल्यान सीह ने भारत्य जनता पार्टी तथा भारत्य जनसंग को एक विजार देने के साथ ही देश के उजवल भविश्य के लिए कुद को समत्पित किया कल्यासी हजी भारत के कोने कोने में विश्वास का नाम बन गए थे